पिल्थवी पर छोटे कड़ों से लेकर बड़ी चट्टानों तक कई तरह के पत्थर आपने देखे होंगे आकार में भले ही ये भिन्न हो लेकिन क्या आपने कभी किसी पत्थर से खून निकलते हुए देखा है सुनने में ये भले ही अजीब लगे लेकिन हैरान करने वाली यह बात सच है आज हम आपको ऐसे ही एक पत्थर के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे तोड़ने पर खून निकलता है इस पत्थर के तूटने पर वैसे ही निसान बन जाते हैं जैसे हम इनसानों के सरीर पर चोट लगने पर बनते हैं सिर्फ यही नहीं इन पत्थरों से मास भी निकलता है जिसे लोग मीट के रूप में खाते हैं क्या है इस पत्थर के पीछे की यजब कहानी? आईए जानते हैं पत्थर के राज. इस पत्थर को पायूरा चिली यान्सिस के नाम से जाना जाता है, जो की चिली और पेरू की समुद्री तलो में बड़ी संख्या में पाई जाते हैं. असल में यह पत्थर नहीं वलकि पत्थर जैसा दिखने वाला एक समद्री जीव है जो सांस भी लेता है और खाना भी खाता है साथ ही इसके पास लिंग बदलने की अदभुत चमता है जिसकी साहता से यह बच्चे भी पैदा करता है पहली नजर में देखने पर यह सामने पत्थर की तरह ही आपको नजर आएगा इस पत्थर को जैसे ही तोड़ा जाता है वैसे ही इसमें से खून बहना सुरू हो जाता है यह पत्थर चट्टानों से चिपका रहता है और धीरे धीरे उनका हिस्सा बन जाता है इस पत्थर को period rock के नाम से भी जाना जाता है देखने में यह पत्थर उपर से सक्त दिखाई देता है लेकिन अंदर से बेहदी नरम और मलायम होता है ऐसे में पत्थर से निकलने वाले मास को लोग बेहद पसंद कर रहे हैं लोगों के बीच इन पत्थरों की मांग बढ़ती जा रही है जिसकी बज़े से लोग इन पत्थरों की तलास के लिए समदर की गहराईयों में चान रहे हैं इस पत्थर से कही तरह के वेंजन भी बनाए जाते हैं लेकिन इस्थान्य लोग इसे कच्चा ही खाना पसंद करते हैं तो दोस्टो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू सो वाचिंग वीडियो तन्यवाद